हेलो दोस्तों, नमस्कार। तो हम लोग प्रेशर बेल्ट पढ़ रहे थे। तो प्रेशर बेल्ट का पार्ट वन जो हम लोगों ने डायग्राम वाइज समझा, बाकायदा रॉ डायग्राम बना के। अब हम लोग थोड़ा सा उसका जो डिस्क्रिप्टिव पार्ट है कि हमें क्या इसमें लिखना है, क्योंकि हमने समझा तो दिया है और मुझे आशा है कि आपको बहुत अच्छे समझ में आ गया होगा। उसके बावजूद भी लिखना क्या है उसमें थोड़ा सा लैंग्वेज का भी ज़रूरत है, क्योंकि मेंस में कैसे लिखेंगे आप बिना लैंग्वेज के। तो वो पार्ट को हम लोग अब देखने जा रहे हैं, ठीक है। तो अगर हम प्रेशर बेल्ट आप शुरू कर रहे हैं पढ़ना, तो पहले हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं आपका
चीनी अंदर आओ। चीनी हम कहे अंदर आ।
वायुदाब पेटियाँ, ठीक है, प्रेशर बेल्ट या we can say that वायुदाब पेटियाँ। चलिए, तो हम लोग अब यहाँ पे आपको जो चीज़ें ध्यान रखनी है उस पर हम थोड़ा सा फोकस मार लेते हैं, क्योंकि देखिए आप यूपीएससी की तैयारी अगर कर रहे हैं और अगर आप थोड़ा सा सजग नहीं रहेंगे तो मामला गड़बड़ हो जाएगा। तो चलिए हम लोग इसकी शुरुआत करते हैं। इसमें आपका है ध्यान रखना है इसमें कि
अरे मीना हम जाने वाले हैं अभी की शादी है। गंगा इतनी सुन रही है कि अब हम आर्यन लैला की चिंता तक नहीं कर सकते हैं। जब से वो कच्ची अमिया के गांव का नाम सुना है ना, तब से ऐसा।
जो ये प्रेशर बेल्ट्स है इसमें आपको ये चीज़ ध्यान रखना है हमें क्या कि सन को जो है सो आपको जीरो डिग्री पर रखना है। स्टार्टिंग में जब आप इसको एक्सप्लेन करना शुरू करेंगे तो याद रखना है कुछ प्रिकॉशन को, सन एट जीरो डिग्री या इक्वेटर,
यहाँ का है।
ठीक है।
चीनी आप
ये आपका
बिल्कुल ठीक है, तुम अब जाओ।
अर्थ हो गया और यह आपका सन का पोजीशन हो गया और यह इक्वेटर हो गया, ठीक है। सन को आपको जीरो डिग्री पे रखना है, इसको बहुत ध्यान से देख लीजिएगा, putting sun at the zero degree या
है वो है वो जौन हमारे साथ सब तेल है जब अंग्रेज का कानून
सन जो है सो कहाँ पे रहेगा, यहाँ पे सन इक्वेटर पे रहेगा। अब यहाँ पे आपको दो चीज़ें पढ़नी है प्रेशर बेल्ट में।
वो खंजर से भी ज्यादा खड़ी है। वो खैर चौधरी चाहते कि एक बच्चे को अकेले।
वक्त इतना ज़्यादा मुश्किल।
प्रेशर बेल्ट में आपको यहाँ पे हॉरिजॉन्टल या कहें कि क्षैतिज और वर्टिकल या
चीनी हमरे दूर के पहचान वाले की बिटिया ह।
लंबवत, दो तरीके से हम लोग इसको देखेंगे। वर्टिकल प्रेशर बेल्ट का क्या हिसाब किताब है और हॉरिजॉन्टल का क्या है। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ देखेंगे आपका हॉरिजॉन्टल प्रेशर बेल्ट, ठीक है। इसको आप लोग नोट डाउन करते चलिएगा।
मेरी मालिनी है I mean,
Horizontal pressure belt,
मेरी मालिनी ने ही तो सबको संभाल रखा है यहाँ पर। आर्यन की कुंडली में कौन आएगा? उसकी कुंडली है उसके दिल में, और जब उसके दिल से कोई गया ही नहीं तो किसी के आने की गुंजाइश कैसे?
horizontal pressure belt या
ये चीनी कुंडली पूजा पाठ प्लीज ये सब बंद कर। बिल्कुल सही कहा।
क्षैतिज
हम यहाँ पर लता जी का हाल पूछने आए हैं।
दबाव क्षेत्र, ओके। तो हॉरिजॉन्टल प्रेशर बेल्ट अब हमको यहाँ पे पढ़ना है। चलिए इसकी शुरुआत हम लोग करते हैं। हम्म, तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना क्या है कि आपका
आइए ना, प्लीज श्योर श्योर।
जीरो डिग्री टू नाइन्टी डिग्री क्या होता है, अगर आप मूव करेंगे तो टेम्परेचर कम होता है और
का भी संभाल नहीं पाती। ये खातिर वो हमारे साथ रहेंगे।
प्रेशर बढ़ेगा, ठीक है। जीरो से नाइन्टी अगर जाते हैं तो तापमान कम होगा और दबाव बढ़ेगा। ये यूनिवर्सल या थंब रूल नहीं है, बढ़ने का हमारा साइन ये रहता है और घटने या डिक्रीज होने का साइन ये रहता है, इसको थोड़ा ध्यान रखिएगा आप लोग। तो जीरो से नाइन्टी जाएंगे तो आपका क्या होगा, चूँकि हम लोग चूँकि सन का पोजीशन मैक्सिमम साढ़े तेईस डिग्री इधर है, साढ़े तेईस डिग्री यहाँ तक जाता है, ये टोरॉइड जोन है, तो उसके अलावा इधर जब जाएंगे तो क्या होगा, टेम्परेचर डाउन होगा तो प्रेशर बढ़ते जाएगा, टेम्परेचर डाउन होगा तो प्रेशर बढ़ते जाएगा। इस चीज़ को हमें ध्यान रखना है, ठीक है। अब यहाँ पे जो डेजर्ट एरिया है, ऑन डेजर्ट प्रेशर कम रहता है, लगभग आपका नाइन नाइन्टी सिक्स मिलीबार।
जो रेगिस्तानी जगह है वहाँ पे प्रेशर क्या होगा, कम होगा, 996 मिलीबार होगा, क्योंकि जल्द, लैंड जल्दी गर्म और जल्दी ठंडा होता है। और जब प्रे-, जब टेम्परेचर आएगा तो जल्दी टेम्परेचर को एब्जॉर्ब करके, जब इंसुलेशन आएगा टेम्परेचर बनेगा तो हवाएँ उठने लगेगी, उठने लगेगी तो वहाँ पे प्रेशर का बेल्ट जो बनेगा वो क्या होगा, कम प्रेशर बेल्ट बनेगा, ठीक है। लेकिन वहीं पे अगर आप कहीं पे हम कहें कि अगर कहीं पे आपका ऑन
खबर आई क्या चिंता मेरे आँखों से पोंछी
हाई
तुझे कौन आएगी तुझे खबर आएगी
अल्टीट्यूड
आत्मा पल पल
या
वैसे में उसकी आँखें में नए है।
हाई
शायद लंबी जा पर इतना तो ज़्यादा रहना कि चीनी की भीतर है।
लैटिट्यूड में क्या होगा, प्रेशर क्या होगा, ज़्यादा होगा,
उनका पता नहीं कि सुबह नहीं देखी है तो ना सारा जावे।
हाई प्रेशर।
बना के तो
क्यों? Because
ऐसी
टेम्परेचर कम होगा और एयर कंटेन मॉइस्चर। ओके, तो जहाँ आपका ऊंचाई, ज़्यादा ऊंचाई हम कह लें यहाँ पे ज़्यादा ऊंचाई या आ, एक तरह से कहा जाए तो ज़्यादा लैटिट्यूड को हिंदी में क्या बोलते हैं, हम्म, हम्म, दिमाग से उतर जाता है वर्ड जो है ना हिंदी का, यही प्रॉब्लम है। ज़्यादा ऊंचाई हो गया और इसको बोलते हैं आपका कर्क रेखा, मकर रेखा। ज़्यादा मैं लैटिट्यूड लिख दे रहा हूँ, आप लोग थोड़ा सा इसको गूगल कर लीजिएगा, अभी ध्यान में नहीं आ रहा है। या ज़्यादा दबाव, ओके, तो तापमान आपका क्या होगा, कम होगा और हवा जो है ठंडी होगी और भारी होगी, क्योंकि हवा में आर्द्रता होगा। ओके, तो ये क्लियर हो गया हमारे हिसाब से आपको कि आपको 0 से 90 के बीच में टेम्परेचर कम हो रहा है तो प्रेशर बढ़ेगा। अब डेजर्ट एरिया अगर मान लीजिए 0 से 90 में जा रहे हैं, इधर थार हो गया, इधर आ, आपका सहारा हो गया, इधर अरब का हो गया, इधर अटाकामा हो गया, इधर वेस्ट ऑस्ट्रेलियन डेजर्ट हो गया, इधर कालाहारी डेजर्ट हो गया। तो जहाँ डेजर्ट होगा हम भले मूव कर रहे हैं, 0 से हम ऊपर जा रहे हैं, आपको ये आपकी 0 डिग्री की लाइन हो गई और ये आपकी 90 डिग्री की नॉर्थ हो गया और ये आपका 90 डिग्री साउथ हो गया। तो आप जैसे ही इधर मूव करेंगे तो ये कम होते तो जा रहा है, लेकिन अगर कहीं मान लीजिए रेगिस्तान आ गया, ठीक है, या कहीं पे ऊंचाई जैसे हिमालय आ गया, तो वहाँ पे प्रेशर का वैल्यू चेंज हो जाएगा, एक समान नहीं रहेगा, यूनिवर्सल नहीं लॉ है, समझिएगा बात को। ये इस चीज़ को आप हमेशा ध्यान रखिए, ठीक है। अब इसको आप नोट डाउन कर लीजिए अपने पेन और पेपर लेकर के, ठीक है। अब यहाँ पे इसको नोट डाउन करने के बाद में हमारे हिसाब से आप इसको वीडियो को पॉज करके और इसको नोट डाउन कीजिएगा, क्योंकि आपके लिए रुकेंगे तो बहुत टाइम लग जाएगा मुझको, ठीक है। मैं बोलता हूँ तो आप लोग कोशिश कीजिए कि वैसे ही लिखते जाइए, जैसे मैं बोल रहा हूँ ना और मैं लिख रहा हूँ तो वैसे ही हिंदी मीडियम वाले, थोड़ा सा मैं हिंदी लेट लिख रहा हूँ, लेकिन आप लोगों को अगर अंग्रेजी और हिंदी थोड़ा सा ट्रांसलेशन अच्छा है, क्योंकि आपको ऐसे और इंग्लिश का एक पेपर तो रहता ही है, तो तो करना ही पड़ेगा आपको, तो उसको थोड़ा सा आप ध्यान दीजिए, ठीक है। अब यहाँ पे अगर हम कहें कि यह जीरो डिग्री लाइन है, उसके बाद में ये थर्टी से थर्टी फाइव डिग्री हो गया, उसके बाद में ये आपका हो गया यहाँ पे नाइन्टी डिग्री हो गया, ठीक है, और इसको हम twenty three one by two north मान लेते हैं, ठीक है। तो जीरो डिग्री पे जो आपका होगा यहाँ पे ते-, तेईस से तीस के बीच में यहाँ पे नाइन नाइन्टी सिक्स मिली बार होगा, ठीक है, क्योंकि इधर प्रेशर कम रहता है, तो यहाँ पे मान लीजिए कि आपका नौ सौ नब्बे मिली बार है। कोई ऑथेंटिक नहीं है, मैं एक समझाने के लिए डेटा प्रस्तुत कर रहा हूँ आपके सामने। लेकिन जब नाइन्टी पे जाएंगे तो यहाँ पे हो जाएगा दस सौ चौंतीस मिली बार, हाई प्रेशर हो जाएगा। तो यहाँ पे इसका क्या, जैसे जैसे हम इधर मूव कर रहे हैं, जैसे जैसे हम इधर मूव कर रहे हैं, जैसे जैसे हम इधर मूव कर रहे हैं, क्या हो रहा है हमारा प्रेशर, क्या हो रहा है, देखो नौ सौ नब्बे, ठीक है, और उसके बाद में आपका इधर जो है सो आपका बढ़ते जा रहा है और टेम्परेचर घटते जा रहा है। तो ये एक मतलब एक डेटा है, आपको समझाने के लिए रहेगा कि कैसे एक समझा सकते हैं चीज़ों को लोगों के सामने, अपने बच्चों को या जैसे एग्जामिनर को, ठीक है। अब यहाँ पे दूसरी चीज़ है <clears throat> जो आइसोबार है या समदाब रेखा है। आइसोबार या समदाब रेखा जो है सो एक तरह से कहा जाए समान वायुदाब वाले बिंदुओं को मिलाने वाली है, समान वायुदाब वाले बिंदुओं को मिलाने वाली line, a line having तो समदाब रेखा क्या होती है कि समान वायु दाब वाले बिंदुओं को मिलाने वाली रेखा, या एक तरह से कहा जाए तो आपका a line having the equal pressure all points. अब आपको एक दिन हम बताए थे कि आ-, आइसोथर्म कैलकुलेट करने के लिए क्या करते हैं हम लोग, इस पॉइंट का दिन में, अ, वायु दाब निकाल लेते हैं और इसी पॉइंट का नाइट को निकाल लेते हैं, और मान लो दिन में ए है और नाइट में बी है तो ये अब प्लस बी बाई टू कर लेंगे तो एवरेज आ जाएगा, और इसी पॉइंट को जो है सो एक पॉइंट का निकाल करके उसी को एक्सटेंड कर देंगे तो वही हो जाता है समान वायु दाब वाली पॉइंट को हम लोग बोलते हैं आइसोबार लाइन, ठीक है। अब यहाँ पे चूँकि हम लोगों को यहाँ पे क्या देखना है कि <clears throat> तो अब हमें जो पॉइंट है आइसोबार आपको समझ में आ गया। अब आइसोबार जो पॉइंट है हमने उस दिन आपको समझाया भी था कि लैंड पे जैसा टेम्परेचर का वितरण होगा उसी के अकॉर्डिंग आइसोबार लाइन होगी, जो हमने ये, ये चीज़ को प्रेशर वाले बेल्ट में आपको बताया था। और यह भी जो है सो जनवरी और जुलाई में खींची जाती है, तो जनवरी और जुलाई का कॉज भी हम लोग बताया था, जो पिछला वाला जो वीडियो है हमारा उसमें जाके देखिए। और जैसा टेम्परेचर की लाइन खींची गई है वैसे ही आई, अ, टे, अ, टे, अ, आइसोथर्म की लाइन खींची गई है वैसे आइसो बार की भी लाइन खींची जाएगी। और एग्जाम में यह आता है, पूछा जाता है, तो वहाँ पे आप लोगों को कैसे एक्सप्लेन करना है ये आप लोग बेहतर जान सकते हैं। अब हम लोग देखेंगे वर्ल्ड आइसोबार बेल्ट या वर्ल्ड जो है सो आपको वर्ल्ड आइसोबार लाइंस की अगर हम बात करते हैं तो हमारा सन अभी जीरो डिग्री पे है, तो सन जब जीरो डिग्री पे है तो यहाँ पे क्या होगा, मैक्सिमम आपका क्या होगा, अगर हम थोड़ा सा ठीक है, अब यहाँ पे देखिएगा आपका जो सूरज है वो कुछ इस डायरेक्शन में है, एग्जैक्ट तो नहीं आएगा क्योंकि देखिए नीचे जाना चाहिए ऐसे, ठीक है। अब सन जो है सो चूँकि आपका यहाँ जीरो डिग्री पे है तो जीरो डिग्री पे है तो <clears throat> अब यहाँ पे क्या होगा, ध्यान रखने वाली बात यह है कि लैंड जल्दी गर्म होगा तो प्रेशर कम होगा। तो यहाँ पे ये अगर मान लीजिए हम प्रेशर कुछ ऐसे हम खींच रहे हैं तो ये कुछ ऐसा हो जाएगा, जहाँ पानी मिलेगा ये ऐसे चलेगा, ये कुछ ऐसा हो जाएगा, ठीक है। ये आपका, अ, लैंड में नीचे रहेगा और ये जैसे ही लैंड ये आपको ऐसे हो जाएगा, पानी में, अ, आपका जो है सो <clears throat> ऊपर हो जाएगा और लैंड में नीचे रहेगा। तो ये सारे जगह पे आप नीचे भी आप अगर खींचना चाहते हैं मान लीजिए, तो ये कुछ नीचे रहेगा ऐसे और ये कुछ ऐसा जाएगा, सॉरी नहीं ये उल्टा जाएगा ना, क्योंकि यहाँ पे ये पानी में ऊपर रहेगा और ये नीचे से जाएगा ऐसे, ये उड़े ये ऐसे जाएगा, ठीक है, ये ऐसे कुछ खींचेगा। तो ये है वर्ल्ड का जो है सो आइसोबार लाइन, ऐसे आपको खींचना है। कब कब का, तो इसमें आपको जुलाई का और आपको जनवरी का, क्यों, क्योंकि यहाँ पे वर्षा होती है और वर्षा होती है तो बायोडाइवर्सिटी आ जाता है, इसलिए जो है सो इस टाइम पे हम लोग मौसम के एनालिसिस करते हैं। अब यहाँ पे एक चीज़ ध्यान रखना है, अब क्वेश्चन आता है, क्वेश्चन ये आता है आपको कि why low pressure belt at equator. यह क्वेश्चन आ गया कि why low pressure belt at equator in the whole year. आपसे क्वेश्चन पूछ दिया एग्जामिनर ने, आप क्या रिप्लाई दोगे? आप चाहे बीए के स्टूडेंट हो, पीएचडी कर रहे हो, कोई भी हो, डजेंट मैटर, आपसे ये क्वेश्चन रेज हो सकता है। तो इस समय आप क्या रिप्लाई देंगे? तो देखिए आपको बोलना पड़ेगा <clears throat> कि जो है आपको यहाँ पे कहना पड़ेगा कि सन जो है सो सर सारे, आ, आपको सालों भर जो है सो जीरो डिग्री के अराउंड घूमते रहता है, क्योंकि ये आपको जो है सो यह लाइन जो है आपका मैक्सिमम जो है सो सन जो है सो साढ़े तेईस वन बाई टू नॉर्थ से लेकर के आपको साढ़े तेईस वन बाई टू साउथ के बीच में सालों भर जो है सो ये मूव करते रहता है यहाँ पे से लेके यहाँ तक। तो ये जीरो डिग्री तो दो बार आ रहा है ना, तो लगातार जीरो डिग्री के आसपास जो है सो एक हाई टेम्परेचर का बेल्ट बना हुआ रहता है, लगातार यहाँ पे हाई टेम्परेचर का बेल्ट बना रहता है।
तो यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं कि सालों भर, यहाँ कह सकते हैं कि whole year zero degree receive more temperature. तो जब सालों भर इक्वेटर के आसपास जो है सो ज़्यादा तापमान रहेगा, तो जब ज़्यादा तापमान रहेगा, टेम्परेचर ज़्यादा है तो प्रेशर क्या हो गया, due to that around zero degree having low, uh, low pressure, जिसके कारण, जिसके कारण क्या है कि यहाँ पे हाई लो प्रेशर बना रहता है। अब यहाँ पे क्या होता है कि दिन में जीरो डिग्री के अराउंड पूरे साल भर दिन में क्या होगा कि सनलाइट पड़ा, वेपोराइज हुआ, ऊपर गया, ऊपर गया तो क्या हुआ कि मॉइस्चर जो है सो, टेम्परेचर लॉस हुआ और बारिश हो गई। तो साल भर यहाँ पे बारिश होती है, तो इसको इक्वेटोरियल रेन बेल्ट इसको कहा जाता है, इक्वेटोरियल लो प्रेशर बेल्ट भी कहा जाता है। क्वेश्चन आ सकता है कि क्यों इसको इक्वेटोरियल रेन बेल्ट कहा जाता है, इसको कहा जा सकता है क्यों यहाँ पे सालों भर, अ, जो है सो वर्षा होती है, यहाँ पे बायोडाइवर्सिटी ह्यूज है या high number of the diversity या biodiversity happen around the zero degree. तो उसमें भी आपको यही लिखना है कि साल भर बारिश होती है, बारिश होती है तो यहाँ पे बहुत अच्छा जो है इन्वायरमेंट रहता है ग्रो करने के लिए जीव जंतु को, ठीक है। तो ये क्योंकि यहाँ पे एनाकोंडा मिलता है, हर चीज़ जीव जंतु मिलते हैं यहाँ पे। तो लो why low pressure belt at equator in whole year, because sun यहाँ जीरो डिग्री साल भर चमकते रहता है, तो यहाँ पे लो टेम्परेचर है तो प्रेशर बेल्ट, हाई टेम्परेचर है तो प्रेशर बेल्ट क्या होगा, लो होगा, ठीक है। अब यहाँ पे आती है कि ये जो है सो एक्चुअल में क्या है, इसका अगर देखा जाए तो इसका अगर मान लीजिए कि हम जीरो डिग्री पे अगर ड्रॉ कर रहे हैं तो हमारा कुछ इक्वेटोरियल लो प्रेशर बेल्ट जो बनता है वो पाँच डिग्री नॉर्थ से लेकर के पाँच डिग्री नॉर्थ से लेकर के पाँच डिग्री साउथ के बीच में यह बनता है, ठीक है। यहाँ तक क्लियर हो गया। अब यहाँ पे आपको एक चीज़ और करना पड़ेगा आपको, <clears throat> तो अब हम सन जीरो डिग्री पे है, सन जब जीरो डिग्री पे है तो हमको यहाँ पे ट्रॉपिकल सेल भी आपको समझाना पड़ेगा। तो इसके पहले हमें कुछ और चीज़ समझना पड़ेगा, उसको थोड़ा समझ लेते हैं, क्योंकि चीज़ों को सिंक्रोनाइज वे में करना ज़्यादा ज़रूरी है और थोड़ा टाइम लगेगा, इसके लिए आप तैयार रहिएगा, ठीक है, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा बेस है आपके पूरे क्लाइमेटोलॉजी का, यही बेस है। अगर यह क्लियर नहीं है किसी का तो उसको पढ़ने लिखने में बहुत ज़्यादा तकलीफ जाएगी, ठीक है। तो ये बेस है। तो हम लोग अब पढ़ने जा रहे हैं आपका कि ट्रॉपिकल सेल जो बन रहा है उसके बारे में थोड़ा सा समझ लेते हैं। ट्रॉपिकल सेल, टेम्परेट सेल, ये समझ लेते हैं, या उसके पहले हम समझेंगे वो ट्रॉपिकल और टेम्परेट सेल समझने से पहले हम लोग समझेंगे क्या, आपका DOLDRUM के एरिया समझेंगे, ठीक है। पहले हम लोग समझ लेते हैं DOLDRUM क्या होता है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में पूछा जाता है। DOLDRUM क्या है, देखिए यह जो है सो आपका अर्थ हो गया, यह जीरो डिग्री हो गया, सन को आप यहाँ बैठा के रखे हैं पहले से, ठीक है, और यहाँ पे हो गया ये कुछ ऐसा, ये पाँच डिग्री नॉर्थ हो गया, ये पाँच डिग्री साउथ हो गया। इसी क्षेत्र को जो है सो कहा जाता है DOLDRUM. DOLDRUM का मतलब है कि जो डिसीजन लेने में असमर्थ है। तो सन आपका कहाँ पे है, तो सन आपका जो है सो जीरो डिग्री पे है। जब सन आपका जीरो डिग्री पे है तो क्या होगा यहाँ पे भाई, तो सन जब जीरो डिग्री पे है, थोड़ा सा यहाँ टाइम लगेगा, मैं आपको पहले बोल दे रहा हूँ क्योंकि बहुत अच्छे से चीज़ों को समझना है तो टाइम आपको देना पड़ेगा। सन आपको जीरो डिग्री पे है, ये सन का पोजीशन है। सन का पोजीशन है, आपको अभी हमने बताया था क्या, आपको तीन चक्र बताया था, ये आपको जो है सो तीस से पैंतीस डिग्री नॉर्थ हो गया, और यहाँ पे यह भी जो है सो आपको तीस से पैंतीस डिग्री नॉर्थ हो गया। तो सन जब यहाँ पे है, कहाँ पे है, सन इक्वेटर पे है। तो सन इक्वेटर पे है तो यहाँ पे हीट ज़्यादा मिला, तो हीट ज़्यादा मिला तो हवा सीधे उठा। हवा जब उठा तो चूँकि दो हवाएँ आके ऐसे टकरा रही हैं, हमने बोला ना अभी कुछ देर पहले, पहले वाले लेक्चर में जो हमने बताया, ये आपका क्या है, ये ट्रेड विंड है, ये जो है सो ट्रेड विंड है, ठीक है, ये ट्रेड विंड है, ठीक है। अब ये ट्रेड विंड है, तो अब देखो सन का पोजीशन यहाँ पे है, सन का पोजीशन जब यहाँ पे है तो सन से हवा, यहाँ टेम्परेचर आया, हवा उठा ऊपर गया, ट्रोपोपॉज के बाद में जेट बना, जेट बना और वह तीस पैंतीस पे जाके उतर रहा है और इधर तीस पैंतीस पे जाके उतर रहा है। जब वह तीस पैंतीस पे जाके उतरेगा, उतरने के बाद में उसको डायरेक्टली इस पॉइंट पे आना है, यहाँ पे आना है उसको, लेकिन यह पॉइंट क्या हो गया, आगे निकल गया तो पीछे लैंड होगा। यहाँ पे इसको इस पॉइंट पे आना है, इसको यहाँ लैंड होना है, लेकिन ये आगे निकल गया तो पीछे, क्योंकि सेंट्रीफ्यूगल फोर्स जीरो पे ज़्यादा है, ये आगे बढ़ गया, हवा पीछे रह गया। तो यहाँ पे बात वही है। या फिर जो है सो इसको हम लोग कोरियोलिस फोर्स की तरह समझेंगे, थोड़ा देर रुक जाओ। तो क्या हुआ कि अब यहाँ पे चूंकि ये दोनों हवाएं आ रही हैं ऐसे, ये दोनों हवाएं ऐसे आ रही हैं, देखना आप, जब दोनों हवाएं ऐसे आ रही हैं तो चूंकि यहाँ पे तो हाई टेम्परेचर है ना भाई, तो जब ये हवाएं आएंगी, जब इसको अप्रोच करेंगी पाँच डिग्री पहले ही से वो हवाएं गर्म होने लगेगी, हवा तो गर्म होने लगी। जब वो हवा गर्म होने लगेगी तो क्या होगा, वो जीरो पे आने से पहले ही उठ गई, वो इधर जो है सो पाँच डिग्री पहले साउथ से उठ गई, ये पाँच डिग्री पहले नॉर्थ से उठ के ऊपर चली गई। तो अब यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे तो हवा आया ही नहीं, जो हवा पहले से था वो तो ऊपर उठ गया, यहाँ पे तो कुछ है ही नहीं, शांत हवा की पेटी है, DOLDRUM है, यहाँ कुछ हो ही नहीं रहा है, स्थिति शांत शांतिपूर्ण बनी हुई है, क्योंकि जीरो डिग्री से, तीस पैंतीस इधर से और तीस पैंतीस इधर हवाएं आई, और चूंकि टेम्परेचर यहाँ ज़्यादा है तो पाँच डिग्री पहले से हवा उठ रही है, तो ये हवा कैसे उठ रही है, ये हवा ऐसे उठ रही है, ये हवा ऐसे उठ रही है, तो बीच में एक शांत पेटी बन गया, कोई डिसीजन नहीं, सब कुछ सही चल रहा है। That is the doldrum या शांत क्षेत्र। समझना बात को भैया। अब आपसे ये हो गया DOLDRUM जो बना है, ये एक हवा का शांत क्षेत्र है, इसके बारे में थोड़ा सा हम लोग पढ़ लेते हैं, ठीक है। एक तरह से कहा जाए तो यहाँ एयर का मूवमेंट नहीं हो रहा है, ठीक है। एयर जो है सो एयर जो है सो पाँच डिग्री नॉर्थ या पाँच डिग्री साउथ से move upward due to temperature, तापमान के कारण जो है सो हवा पाँच डिग्री नॉर्थ या पाँच डिग्री साउथ से सीधे ऊपर उठ गई, ठीक है। तो यहाँ पे हवा की शांत पेटी बन गई, ठीक है। और यह जो है सो एक तरह से शांत क्षेत्र है, DOLDRUM है, एकदम स्थिर है। ये कब बनेगा? ये बनेगा जब सन एट zero degree, sun at zero degree या इक्वेटर। जब सन जो है सो इक्वेटर पे रहेगा तब जाके ये चीज़ें बन रही है। सन जब इक्वेटर पे है तब जाके ये चीज़ें बन रही है। अब एक चीज़ बताओ मुझे आप <clears throat> कि यहाँ पे साइक्लोन, अब यहाँ पे क्वेश्चन रेज होता है कि जीरो डिग्री पे साइक्लोन क्यों नहीं बनता है। अब कोई जो है सो आप एक्सप्लेन करने के लिए तैयार हैं, क्योंकि मैक्सिमम उल्टे सीधे एक्सप्लेनेशन दिया जाता है किताबों में। अब यहाँ पे आप एक्सप्लेनेशन करने के लिए बिल्कुल सही हो गए हैं, क्योंकि साहब पहला चीज़ तो ये है कि साइक्लोन के लिए दो एयर चाहिए। पहला कंडीशन इज दैट साइक्लोन के लिए कितने एयर चाहिए भाई? साइक्लोन के लिए आपको दो एयर चाहिए, that is the air A and this is the air B. और जब ये टकराएगा तब घूमेगा। तो यहाँ पे दो एयर तो है कंडीशन, पहला कंडीशन इज द साइक्लोन के लिए दो एयर चाहिए, दो एयर है, लेकिन क्या ये दोनों एयर आपस में टकरा रहे हैं? तो नहीं। क्यों नहीं टकरा रहे हैं? क्योंकि पाँच डिग्री पहले से एयर उठ रही है, पाँच डिग्री पहले से एयर उठ रही है। तो यहाँ पे जो है सो अब यहाँ समझने वाली बात है कि कहा जाता है कि कोरियोलिस फोर्स का वैल्यू जो है सो यहाँ पे नहीं है, इसलिए यहाँ साइक्लोन नहीं बन रहा है या उस टाइप की कोई फोर्स नहीं है। एक्चुअल में एक्सप्लेनेशन ये होना चाहिए कि यहाँ पे DOLDRUM, इसलिए DOLDRUM का क्षेत्र बन रहा है और यहाँ पे दो हवाएँ टकरा नहीं रही हैं और टेम्परेचर जो है सो ज़्यादा है, इसलिए जो है सो यहाँ पे क्या है कि साइक्लोन नहीं बन रहा है। इस चीज़ को बहुत ज़्यादा ध्यान से देखिएगा। अब यहाँ पे आता है कि क्या सन जब यहाँ पे आ जाएगा या सन जब यहाँ पे आ जाएगा तो क्या DOLDRUM बनेगा? तो नहीं बनेगा। इस चीज़ को ध्यान रखिएगा, नहीं तो बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। Doldrum at zero degree only, क्योंकि ऐसा पोजीशन इधर नहीं बन पाता है और ऐसा पोजीशन इधर नहीं बन पाता है, क्योंकि हवाओं का डायरेक्शन चेंज हो जाता है। हवाओं का डायरेक्शन चेंज हो जाता है। यहाँ पे हवाओं का डायरेक्शन चेंज ना होकर के टेम्परेचर जिम्मेदार है जो हवाओं को ऐसे ऊपर कर रहा है, हवाओं को ऐसे ऊपर कर रहा है, लड़ने नहीं दे रहा है। समझना बात को, बहुत सारे बच्चे यहाँ मिस्टेक कर जाते हैं। तो DOLDRUM का शांत क्षेत्र जो हमेशा बनेगा तो जीरो डिग्री के अराउंड बनेगा, बाकी इंडिया वर्ल्ड में कहीं नहीं बनेगा। सिर्फ और सिर्फ जो है सो लैटिट्यूड जीरो के अराउंड ही बन सकता है, क्योंकि हवाओं का डायरेक्शन यहाँ उसके साथ में है, बाकी जगह अपोजिट में है। अभी और ज़्यादा पढ़ाएंगे तो आपको बताएंगे। तो हमने आपको यहाँ पे ये चीज़ बता दिया। अब हम एक टॉपिक पढ़ेंगे यहाँ पे, यह टॉपिक का नाम है inter tropical convergence zone या we can say that ITCZ। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक, मज़ेदार टॉपिक है, आपको मज़ा आ जाएगा पढ़ के। बस ध्यान रखते चलिए कि मैं बता क्या रहा हूँ, नोट डाउन जरूर करते चलिएगा क्योंकि हर बात को बोर्ड पे लिखा नहीं जा सकता है। अब यहाँ पे ITCZ का मतलब क्या हुआ कि देखना वर्ड से ही समझ में आ रहा है, इंटर ट्रॉपिकल कन्वर्जेंस जोन, मतलब कि एक ट्रॉपिकल ये है, एक ट्रॉपिकल ये है। जब दो हवाएँ आपस में आके कन्वर्ज हो रही हैं, आपस में आके टकरा रही हैं, आपस में आके टकरा रही हैं, आपस में आके टकरा रही हैं, it means that inter tropical convergence zone. मतलब क्या हुआ यहाँ पे कि एयर जो है यहाँ पे air having the different zone striking together या स्ट्राइक टुगेदर, दो एयर जो है सो यहाँ आके मिल रही ना जी, दो एयर आके मिल रही ना, भले ऊपर से उठ रही हैं लेकिन आके तो मिल रही हैं। अब यही इसी को कहा जाता है कि इंटर ट्रॉपिकल कन्वर्जेंस जोन, ठीक है। और यह जो है सो आपको चूँकि जीरो पे हम कह सकते हैं five degree north to five degree south जो है सो यहाँ एयर स्ट्राइक कर रहा है। फाइव डिग्री नॉर्थ से या कह फाइव डिग्री साउथ से जो है सो हवा, हवा यहाँ टकरा नहीं रही है, लैंग्वेज है, समझना बात को। यहाँ पे अगर टकरा जाएगी तो साइक्लोन नहीं बन जाएगा भाई, यहाँ DOLDRUM बन रहा है, ध्यान रखना इस चीज़ को, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है कि यहाँ पे दो ट्रेड विंड टकरा रही है और यह फेस टू फेस नहीं है, लेटरल कोलिजन है। यहाँ कह सकते हैं कि दो ट्रेड विंड जो है सो यहाँ पे टकरा तो रही है लेकिन सामने सामने से नहीं टकरा रही है। वो क्या है कि पहले ही टकराने से पहले ही लेटरल, दो बाइक वाले ऐसे निकल गए, दो बाइक वाले ऐसे निकल गए, अब दो बाइक वाले सीधे भिड़ गए, तो सीधे भिड़ गए तो गए, और ऐसे निकल गए तो बच गए। तो यहाँ पे दो विंड आके टकरा तो रही है लेकिन सामने सामने से नहीं टकरा रही है, लेटरली टकरा रही है। हवा यहाँ पे क्या हो रहा है, हवा यहाँ पे मुड़ रही है, ठीक है। और हवा यहाँ मुड़ रही है क्योंकि यहाँ पे कोरियोलिस फोर्स काम कर रहा है।
हवा मुड़ रही है कोरियोलिस फोर्स के कारण यहाँ पे, ठीक है। और यहाँ पे चूंकि ये फोर्स जो है कोरियोलिस फोर्स जो है यहाँ पे, इसका पता जो है सो कोरियोलिस महोदय ने लगाया था, इसलिए इनके नाम पे हम लोगों ने कोरियोलिस फोर्स दे दिया। यहाँ पे सेंट्रीफ्यूगल फोर्स मैक्सिमम है, ठीक है, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स यहाँ पे क्या है, मैक्सिमम है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको इस चीज़ को ध्यान रखना क्या है कि यहाँ पे दो हवाएं जो है सो आकर के टकरा रही हैं, ठीक है, और दो हवाएं आके जब टकराती हैं तो क्या होता है, ये सामने से नहीं टकरा रही हैं, लेटरल टकरा रही हैं, ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज़ को और हमें ध्यान रखना है कि जो कोरियोलिस फोर्स है उसको थोड़ा समझ लो आप। कोरियोलिस फोर्स को अगर हम कहें तो इसको हम लोग एंगुलर मोमेंटम कहें तो mass into radius into velocity, तो यह तो कांस्टेंट है और एंगुलर मोमेंटम भी कांस्टेंट है। अगर यह चेंज होगा और यह चेंज होगा तो अगर आपका रेडियस बढ़ जाएगा तो वेलोसिटी घट जाएगा, या कहें आपको उसी चीज़ को समझाया हूँ मैं, या फिर जो है सो वेलोसिटी अगर बढ़ेगा तो रेडियस घटेगा। अब देखो कैसे, मान लो कि यह अर्थ है, ठीक है, यह अर्थ है, ये हवा जो है सो यहाँ पे मान लो यहाँ से इसको इधर ट्रेवल करना है और इस हवा को जो है सो आपको इधर ट्रेवल करना है, तो क्या है कि इसको आना तो यहाँ था, इसको भी आना यहाँ था, लेकिन रेडियस घटने के कारण क्या होगा, या चूंकि यह बहुत तेज़ चल रहा है यह पॉइंट, तो यह पॉइंट बहुत तेज़ चल रहा है, तो क्या होगा, यह पॉइंट बहुत तेज़ चल रहा है तो यह पॉइंट आगे निकल गया और यह आप यहाँ गिर रही है, यह आके यहाँ गिर रही है, लेकिन इसकी गिरनी आगे थी, लेकिन यह आगे निकल गया है तो यह पॉइंट अब आके यहाँ गिर रही है, ठीक है। तो इसी चीज़ को समझाने के लिए आप इस तरह से भी ले सकते हैं, रेडियस और वेलोसिटी का आधार ले सकते हैं, या फिर जो है सो आप ऐसे भी समझ सकते हैं। और यही पॉइंट जो है सो चूंकि अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे सबसे ज़्यादा सेंट्रीफ्यूगल फोर्स है, यहाँ पे सेंट्रीफ्यूगल फोर्स कम है, तो यहाँ पे सेंट्रीफ्यूगल फोर्स जब कम है तो ये क्या होगा, ये हवा तो चूंकि यहाँ पे क-, करना था, लेकिन ये बहुत तेज़ चल रही है, तो ये पॉइंट यहाँ पहुँचेगा तब तक ये पॉइंट यहाँ पहुँच गया, तो हवा यहाँ पे आके गिरेगी, जबकि उसको यहाँ गिरना था या फिर यहाँ गिरना था। तो यहाँ पे रेडियस और वेलोसिटी का मेन रीजन है कि रेडियस घट जाएगा तो वेलोसिटी क्या होगा, बढ़ेगा, और रेडियस बढ़ेगा तो वेलोसिटी क्या होगा, यहाँ पे रेडियस बढ़ रहा है तो वेलोसिटी घट रहा है, और रे-, और, आ, आपका रेडि-, आ, वेलोसिटी बढ़ रहा है तो रेडियस घट रहा है, उल्टा हो गया उसका, ठीक है। तो इसलिए क्या होगा, इसी के कारण जो है सो आपको यही रेडियस और वेलोसिटी के कारण जो है सो हवा का, हवा का डायरेक्शन चेंज, इसी के कारण क्या होता है कि हवा का डायरेक्शन क्या हो जाता है, बदल जाता है, हवा का डायरेक्शन जो है सो यहाँ पे बदल जाता है। तो इसी में एक चीज़ और लिखना है कि हमें कि इसके कारण जो डायरेक्शन जो बदल रहा है कि नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में अपने राइट हैंड साइड, तो यहाँ पे कहा जाता है कि दिख रहा है कि नहीं दिख रहा आप लोगों को, हाँ दिख रहा है। तो आपका राइट हैंड साइड और साउथ में लेफ्ट हैंड साइड। नॉर्थ में आपका राइट हैंड साइड और साउथ में कैसा होगा, लेफ्ट हैंड साइड होगा। ये चीज़ क्लियर हो गया आपको। तो ये जो है सो आपका पूरा ITCZ के बारे में हमने आपको बता दिया है। तो आपको यहाँ पे लेकिन खड़ा कैसे होना है, तो आपको खड़ा होना है हवा की ओर मुंह करके। हवा की ओर आप खड़ा होंगे तो अब जाके आपको यहाँ डायरेक्शन समझ में आएगा। जैसे आपने इधर खड़ा हो गए तो आप ऐसे खड़े हैं तो आपके राइट हैंड साइड, चूँकि हमारा लेफ्ट ये हो गया, राइट ये हो गया, मान लीजिए ऐसे हम खड़े हैं, हवा हमारी ऐसे जा रही है तो ये ऐसे मुड़ेगी, और नीचे अगर खड़े होंगे तो ये ऐसे मुड़ेगी, ठीक है। तो ये जो है सो आपको लेफ्ट और इधर ये राइट, इस चीज़ को आप ध्यान रखिएगा, नहीं तो मामला गड़बड़ हो जाता है। चलिए हम इसको मिटा देते हैं, आप लोग पॉज करके इसको लिख लीजिएगा। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। ITCZ पढ़ लिया हम लोगों ने, DOLDRUM पढ़ लिया आप लोग, अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, ठीक है। ITCZ और हम लोगों ने यहाँ पे DOLDRUM पढ़ लिया है। अब हम आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे हम लोग देखेंगे आपका तो जीरो डिग्री वाला हम लोगों ने सारा टर्म देख लिया आपको, ठीक है। तो यहाँ पे अब हम लोग थोड़ा सा <clears throat> cell देख लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे <clears throat> cell जो बन रहा है एयर का, तो सेल तीन बन रहा है। एक आपका हो गया ट्रॉपिकल सेल, दूसरा हो गया टेम्परेट सेल, और तीसरा क्या हो गया, ट्रॉपिकल टेम्परेट और POLAR CELL बन रहा है। सेल आपके तीन बन रहे हैं, ठीक है। तो इसको अलग-अलग हमें समझना पड़ेगा। और सेल का मतलब क्या हुआ कि ये हमारा मान लीजिए कि ये कुछ ऐसा है, तो सेल हमारा मतलब एयर यहाँ से उठा, ये एयर इधर मुड़ा और फिर नीचे गिरा और फिर ये हो गया, तो यह है हवा का एक चक्र में मूवमेंट हो गया, डेट is the cell, ठीक है। तो सेल को हम लोग बोलेंगे air moves in circular manner on atmosphere and ground. मतलब सर्कुलर मैनर में एयर मूव कर रहा है आपको आसमान में और धरती को लेकर के, यह चक्र बन रहा है, तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे आपका, इसको हम लोग बोलेंगे आपका सेल बोलेंगे। तो हम लोग अब यहाँ शुरू करेंगे ट्रॉपिकल सेल को पहले।
हम लोग शुरू करने जा रहे हैं आपका ट्रॉपिकल सेल। तो ट्रॉपिकल सेल क्या है भाई, इसको समझ लो ज़रा। देखो ये हो गया आपका पृथ्वी हो गया, ये जीरो डिग्री हो गया, और ये तीस से पैंतीस डिग्री नॉर्थ हो गया, और ये हो गया आपका तीस से पैंतीस डिग्री साउथ हो गया। सन को हम लोग पहले ही मान चुके हैं कि सन हमारा कहाँ पे है। अगर प्रेशर बेल्ट नॉर्मल एक्सप्लेन करना है तो सन का पोजीशन हमेशा जीरो डिग्री रखना है। शिफ्टिंग ऑफ प्रेशर बेल्ट होगा तो उसका हम लोग पोजीशन बाद में चेंज करेंगे। वर्तमान में हमें सन को हमेशा जीरो डिग्री इक्वेटर पे रखना है, नहीं तो मामला सब गड़बड़ हो जाएगा, हम बता दे रहे हैं। तो आपका जो है सो ये नाइन्टी डिग्री हो गया इधर north latitude, that is the ninety degree south latitude. अब here we are explaining about the tropical cell. तो सन जब यहाँ पे है तो ज़्यादा टेम्परेचर पड़ा, ज़्यादा टेम्परेचर पड़ा तो हवा क्या हुआ, उठा कन्वेक्शन करंट के रूप में। हम यहाँ पे समझा रहे हैं आपको, एट इक्वेटर मोर टेम्परेचर, ठीक है। तो एयर यहाँ पे एक्चुअल में इसको हम डायग्रामिक रिप्रेजेंटेशन थोड़ा सा अपने हिसाब से यहाँ पे कर दे रहे हैं। ये आपका जो है सो सन का पोजीशन ये हो गया आपका सन, ठीक है, सन ये हो गया, और ये हो गया आपका जीरो डिग्री इक्वेटर। हमारे हिसाब से आपको दिख नहीं रहा होगा, देख लेते हैं एक बार। चलो सन का पोजीशन ये हो गया और यह पॉइंट इक्वेटर हो गया। मैं और इसको थोड़ा आगे बढ़ा दे रहा हूँ, यह इक्वेटर हो गया। अब यहाँ से चूंकि हवा जो है कैसे उठेगी, ये हो गया आपका तीस पैंतीस नॉर्थ और ये हो गया तीस पैंतीस साउथ, ठीक है। लैटिट्यूड की बात हो गई, ये तीस पैंतीस नॉर्थ साउथ हो गया। अब हवा जो है सो कुछ ऐसे उठ रहा है, उठा यहाँ तक गया, ये एयर का मूवमेंट अपवर्ड हो गया। अब उसके बाद में ये एयर जो है सो चूँकि ऊपर नहीं जा पाएगा, नीचे लगातार एयर ठेल रहा है उसको ऊपर जाने के लिए, तो ऊपर नहीं जाएगा, वो यहाँ ट्रोपोपॉज से ये मुड़ेगा और जेट बनेगा, और जेट बन करके ये यहाँ उतरेगा, ये यहाँ उतरा और यहाँ पे ये भी एयर यहाँ उतरा, ठीक है। उतरेगा तो एक डायरेक्शन इसका इधर हो जाएगा और दूसरा डायरेक्शन इसका इधर हो जाएगा। ये आया इधर, ये आया इधर, और इधर से ये आया इधर, ये आया इधर। तो हवा का एक ऐसा सेल बना ना जी, हवा का एक ऐसा सेल बना ना, ये बना ना एक चक्र बना ना हवा का, हवा का चक्र बना। तो ये कैसा हवा मूव कर रहा है, ये ऊपर उठा, यहाँ से ऊपर उठा, हम इसको ऐसे बना रहे हैं और फिर जैसे ये कुछ ऐसे आ रहा है, ठीक है, यहाँ से हवा ऐसे जा रहा है और फिर एक ऐसे आ रहा है, ये है हवा का चक्र बन रहा है, ये हवा एयर का फ्लो बन रहा है ये। तो यही जो है सो आपका क्या है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, ट्रॉपिकल सेल बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको हम लोग, ट्रॉपिकल सेल बोलते हैं। अब यहाँ पे <clears throat> जो ट्रॉपिकल सेल बन रहा है इसका कारण क्या है, ये जो सेल बन रहा है इसका कारण क्या है, सन हीट है, तो इसको हम लोग थर्मल बोलेंगे, या सूर्यताप के बाद जो बना तापमान है इसका मेन कॉज है क्या, ट्रॉपिकल सेल का, ट्रॉपिकल सेल का बनने का। और यहाँ पे एक चीज़ और हमें ध्यान रखना पड़ेगा, ट्रॉपिकल सेल जो है सो आपको इसको हेडली सेल भी कहते हैं। हेडली महोदय ने इसको पता लगाया था, इसलिए हम लोग क्या बोलते हैं इसको, हेडली सेल भी कहते हैं। Form at zero to thirty से thirty five north and south. अब इसका एयर का डायरेक्शन क्या होगा, तो कोरियोलिस फोर्स का बोला क्या मैंने, अगर आप उधर से करें या इधर से करें, किसी भी तरीके से करें, तो ये जो है सो इसका डायरेक्शन कुछ ऐसा होगा, इसका डायरेक्शन कुछ ऐसा होगा, इसका डायरेक्शन कुछ ऐसा होगा। आप इधर मुँह करके खड़े हो जाएँगे तो आपके राइट हैंड साइड और इधर लेफ्ट हैंड साइड, ठीक है। और ये पाँच डिग्री पहले से उठ जाएगा क्योंकि सन का पोजीशन ये है, DOLDRUM बन गया और ये एयर दोनों आके टकरा गया। तो ये जो सेल बना कि यहाँ से हवा उठा, यहाँ गिरा, नीचे आया, यहाँ से उठा, ये गिरा, एक ये सेल बन गया, नीचे एक ये सेल बन गया। तो इसी को बोलते हैं हम लोग ट्रॉपिकल सेल, हेडली सेल बोलते हैं। क्यों बन रहा है, क्योंकि सन का टेम्परेचर है, यहाँ से हवा उठ रही है, ये सेल यहाँ पे आपको यहाँ पे ओरिजिनल इसका रिप्रेजेंटेशन हो गया और इसका मैप हो गया कि ये बन कैसे रहा है। इसको हम लोग बोलते हैं क्या, इसी को हम लोग बोलते हैं आपका tropical cell, that is the tropical cell. Okay, अब हम लोग इसको आगे बढ़ाते हैं और मिटा करके आपको टेम्परेट सेल भी समझाना है ना भाई।
ये बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है, बस एक बार समझ में आ जाए चीज़ें आप अच्छे से कर लो, रटने वटने की ज़रूरत नहीं है बिल्कुल भी, आप खुद अपना बना के लिख सकते हैं, बशर्ते आपको एक बार चीज़ें अच्छे से क्लियर हो जाएं। अगर अच्छे से चीज़ें क्लियर नहीं होगी तो आप रटते रहोगे, और अच्छे से चीज़ क्लियर हो गई तो रटने वटने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है, आराम से आप कवर अप कर लोगे आप। अब हम लोग बढ़ते हैं यहाँ पे, देखते हैं टेम्परेट सेल। ये लेक्चर थोड़ा लंबा हो गया है तो इसको पॉज करके दूसरे लेक्चर में इसको शुरू कर रहे हैं।